अगर देखा जाएं गेट एक्जाम को तो 30 डे स्कुल बचे हैं ठीक है एक जन फैफ कुछ से एक्जाम स्टार्ड है कई लोग हैं जो एक साल से प्रपेशन कर रहे हैं और कई लोग हैं जिन्होंने अभी प्रपेशन चालू किये विदिन दो महीने पहले या एक महीने पहले और कई लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने अभी तक प्रपेशन स्टार्ट नहीं की लेकिन करना चाहते हैं लेकिन वो कर क्यों नहीं पा रहे हैं उनको लग रहा है यार एक मन्त है बस एक 30 डे ही है 30 डे में गेट क्या होगा उन कॉलिफाय नहीं कर सकते तो आप ये बिलकुल कल होगा तो ऐसा बिलकुल नहीं है आप सेल्फ स्टडी से भी गेट क्वालिफाय कर सकते हैं बस आपको क्या चाहिए एक स्मार्ट स्टेटरजी होनी चाहिए आपकी ठीक है एक स्मार्ट वे में आपको पढ़ना है और 30 दिन जो हैं आपके पास उसको अच्छे से 70% के अंदर क्या आता है कोर सब्जेक्ट आएंगे मीन 70 मार्ट के और 30 मार्ट के क्या आएंगे एप्टी ट्यूट प्लस मैथामेटिक्स ओके तो 15 मार्ट का मैथा आएगा 15 की एप्टी आएगी तो यह 30 मार्ट आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है और यह काफी इसली आप स्कूर कर सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है 30 मार्ट लाना अगर 30 में से आप मान के चलिए 20 से 25 मार्ट भी ले आते हैं एप्टी और मैथमेटिक्स दोई सब्जेक्ट करके एप्टी तो आपने कॉलेज के दिनों में पढ़ाई होगा कैंपस रिकुर्मेंट के दौरा कटे लेज्ड और मैथमेटिक्स भी आपने फस्ट one-second year में पढ़ाई है और इसमें अगर थोड़ा सा वह कर लेंगे मैड मेरे लेक्ट्र भी है मैथमेटिक्स पे तो वह भी देख सकते हैं अब एक दिन में भी मैथमेटिक्स पूरे लेक्ट्चर देखनेंगे तो आपको के लिए 25 जाता है 25 26 ऐसे 30 के अंदर ही रहता है तो आप 20 से 25 मार्स वहीं पर ले आते हैं बचे कितने 25-10 मार्स कौलिफाय करने के लिए अब 70 मार्स का कोर आता है कोर में होते हैं कितने 8 सब्जेक्ट 8 subject है अब 8 में मान के चलिए आपने 1 भी नहीं पड़ा है तो आप ये बस score कर सकते हैं लेकिन अगर आपने 4 भी पड़े हैं subject और average माना जाए तो 6 से 10 marks का एक subject से आता ही आता है तो 4 subject से कितना होगा 24 marks और 40 marks के बीच में इससे आएगा 4 subject से अब आप मान के चलिए अगर 20 marks भी अगर score करते हैं minimum 4 subject से और 25 या 20 marks यहाँ भी score करते हैं 40 marks हो जाता है अगर 40 marks भी अगर आपका आता है तो 6 से 8000 आपकी rank होगी gate में आप 4 subject पड़के easily score कर सकते हैं 6 से 8000 rank होगी लेकिन जिन्होंने पूरे subject पढ़के रखे हैं लेकिन end time पे आके last time पे वो क्या हो रहे हैं बहुत ज़्यादा nervous हो रहे हैं कई seniors हैं जो डराते हैं कि यार मैं 2 साल से preparation कर रहा हूँ मेरा नहीं हो रहा है तो ऐसा कुछ नहीं है आपका IQ अलग है उसका IQ अलग है हो सकता है कुछ और उसके कारण उसका ना हो रहा हो तो वो मत सोचीए सबका अलग अलग है अगर आप 30 दिन भी अच्छे से मेहनत करते हैं अगर आपने एक साल अच्छे से मेहनत की है और last के 30 दिन आपने नहीं की तो आपका सब्वेश्ट हो जाएगा तो यह जो 30 देस है last के बहुत important है ठीक है तो यह जो 30 देस है ना आपके लिए ये आपके golden period है अगर आप इसमें भटक गए तो आप समझो कुछ नहीं कर सकते अगर 30 दिन आपने अच्छे से कर लिया ये golden period में तो आपका rank भी बहुत अच्छा होगा मैं इतना तो नहीं कहुँगा कि आप rank 1 ले आएंगे लेकिन आपने अच्छी preparation किये तो 1000 से 2000 रहेंगे भी इसमे आप ला सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है लाना तो आप अपने आपको कम मत समझी किसी से और किसी के influence में मत आईए आप अपने भरोसा रखिए चेक कीज़े कि मैंने gate में कित्ता पढ़ चुका हूँ मैत और apti हो चुकी है तो 30 marks तो मैं यहां से ला सकता हूँ उसके जिन्हों ने पूरा subject complete कर दिया है आट कोर सब्जेक्ट पढ़ चुके हैं एप्टी mathematics सब पढ़ चुके हैं तो उसके लिए क्या करें आप बस practice करें question लगाए और last बाद में बताना चाहता हूँ नर्वस बिलकुन ना हो ठीक है नर्वस होने के कारण ही कई लोग का पढ़ा 30 दिन है तो इसको wisely use करें तो मैं आपको अपने हसाब से strategy बताता हूं 30 दिन को आप कैसे utilize करें अब देखी मैंने आपको बता दिया अब 30 डेस को आप कैसे wisely use करें वो मैं बताता हूं अब देखिए mathematics जिसनों नहीं किया है उसको आप 5-7 डेस दें कि ताकि आपके 15 marks score कर सकें और apti ऐसा है 5 से 5 दिन maximum भी देंगी तो आपका हो जाएगा तो 15 marks से यहां हो गए 30 marks हो गए 30 marks का cover कर दिया सले बस किते दिन में 10 दिन में अब remaining आपके पास बचे किते 20 दिन बचे अब 20 दिन बचे है तो 4 दिन एक subject को दीजिए technical subject ठीक है तो आपके पास किते दिन बचेंग days बचे total यह देंगे आप core subject को ठीक है 16 दिन में आप core subject complete कीजिए और बचे remaining remaining 4 days बचे अब यह 4 day में आपको क्या करना है केवल formula definitions basic थोड़ा सा concept यह बस revise करना है और हो सके तो एक दो test online लगा लें ठीक है उससे क्या होगा आपको एक practice हो जाएगी online test देने की आप जब gate का exam देने जाएगे तो एक आपका हाथ बना रहेगा computer पे और आप nervous नहीं होंगे और एक आपको एक थोड़ा experience feel हो जाएगा कि हाँ मैं easily कर सकता हूँ time management आ जाएगा कैसे कहाँ पे देना है तो वो कर सकते हैं तो चार दिन आप formula definition basic revise करें ठीक है अब core subject की अगर मैं EC का हूँ तो मैं EC की बात कर लेता हूँ कि जो scoring है signal and system अगर आपने पढ़ रखा है तो तीन से चार दिन में आप पूरा अच्छे से क कर सकते हैं control system ठीक है control system भी तीन से चार दिन में आप easily कर सकते हैं इससे भी 6 से 10 marks के कोशन आते हैं इससे 8 सिफ 12 marks के कोशन आई जाते हैं तो यह दो subject तो हो गए उसके बाद EDC और analog circuit ठीक है analog circuit में जरूरी नहीं यह numerical लिया है इसमें कुछ-कुछ ऐसा है basic diagram आ जाता है OPM का या किसी चीज का और पूछेगा यह किस का diagram है तो आपको वो basic बस आना चाहिए EDC में आपको पता है definition आएंगी और basic formula पे numerical आते हैं यह आपको पता ही होगा तो यह 4 subject आगर आप कर लेता हैं तो easily आप 20 से 25 marks इसमें score कर लें और यहां दोनों से 20 से 25 marks इसमें score कर लें तो आपका minimum 40 होता है maximum 50 marks होई जाता है अगर इतने आ जाते हैं तो आपका rank 5000 के अंडर रहेगा ओके तो आप यह कोशिश कीजी और जिन्होंने 8 के 8 subject पढ़ चुके हैं तो उनके लिए कोई बाती नहीं है वो क्या करें बस 8 subject के complete होगे वो बस इनको क्या करें दो दिन एक subject को दे और उसे revise करें तो 16 days में आप पूरा subject revise कर लेंगे 16 days में आपका पूरा revise हो जाएगा उसके बाद कोई दिक्कत ही नहीं है 16 days मैंने आपके दिया हुआ है पूरे subject revise हो गए और mathematics और FTP खास ज्यान दें क्योंकि यह 30 marks का weightage रखता है ओके और रही बात इसकी last day में आप ज्याद ना की tense मना चाहिए tense होने की कारण आप हो सकता है exam में blank हो जाए तो वो मत कीजेगा एकदम cool होके दीजे exam और कोई बड़ी बात नहीं है तो friends यह video पसंद आया हो तो please like करें अगर कोई doubt हो regarding कुछ भी तो आप मुझसे comment में पूछ सकते हैं और इसको अच्छा लगा हो तो share की चैनल को जिसनों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजे और all the best for exam